नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश सर। आज का नए चैप्टर है माइक्रोमीटर। माइक्रोमीटर में कैसे बीटी सिस्टम से लिस्ट काउंट निकाला जाता है, ठीक है। यह चैप्टर सभी ट्रेडों के लिए वी आई है, वी वी आई है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट निकालने के लिए सभी ट्रेड में ज़रूरी है। इसीलिए आज इसका हम निकाल रहे हैं ब्रिटिश मेथड या ब्रिटिश सिस्टम से कैसे लिस्ट काउंट निकाला जाता है। जैसे ये माइक्रोमीटर है, तो जैसे कि माइक्रोमीटर है, इस पे देखो ये माइक्रोमीटर हुआ, ध्यान से देखो माइक्रोमीटर, हम्म, माइक्रोमीटर हुआ। देखो इसके स्पिंडल पर, इसके स्पिंडल पर देखो 25 तक अंकित है। ये स्पिंडल नहीं, ये बेरल या स्लिप पर, बेरल या स्लिप पर 25 तक लिखा हुआ, जबकि इसके थिम्बल भाग पर 50 तक है, लेकिन ब्रिटिश माइक्रोमीटर में ये 25 तक ही रहता। थिम्बल पर कितना लिखा रहा था? 25 तक, थिम्बल पर 25 तक लिखा रहता। ठीक है, वही चीज़ हम बताने जा रहे हैं। ठीक, तो ऑटोमेटिक हम पहले ही बता चुके हैं कि ये रेचेट स्टॉप, ये क्या हुआ? रेचेट स्टॉप, ये नर्लिंग फिंगर ग्रिप है, ये थिम्बल है, थिम्बल पर ग्रेडेशन कटा रहता है, या जीरो से पच्चीस तक है, इसलिए कि ब्रिटिश माइक्रोमीटर। ठीक, और यहाँ हम सभी इंच में दर्शा रहे हैं, मेन स्केल डिवीजन को सभी इंच में दर्शा रहे हैं। ठीक, ये स्पिंडल हुआ, ये एनविल हुआ, ये फ्रेम हुआ, ये बेरल या स्लिप हुआ। इसी बेरल या स्लिप के ऊपर वाले जहाँ पर ग्रेडेशन कटा हुआ मेन स्केल डिवीजन कहते हैं, नीचे को सब स्केल डिवीजन कहते हैं। ठीक है, क्या करता है कि ब्रिटिश सिस्टम में, ब्रिटिश सिस्टम में, ब्रिटिश सिस्टम में क्या कहता है कि, कि मेन स्केल डिवीजन जो है, जैसे यहाँ जीरो से एक इंच, दो इंच, तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच, यानी जीरो से ए, जीरो से एक इंच, जीरो से एक इंच को कितने बीच में बांट दिया गया है? एक भाग, दो भाग, तीन भाग, चार भाग, पाँच भाग, छः भाग, सात भाग, आठ भाग, नौ भाग और दस भाग। कितने भाग में बांट दिया गया है? दस भाग में। एक भाग, दो भाग, तीन भाग, चार भाग, पाँच भाग, छः भाग, सात भाग, आठ भाग, नौ भाग और ये लास्ट दस भाग, यानी कि जीरो से एक इंच, जीरो से एक इंच को दस भाग में बांट दिया गया। ठीक, तो कहने का मतलब main scale division, main scale division, division को कितने भागों में बांटा गया? दस भाग में बांट दिया गया, दस भागों में बांट दिया गया, दस भागों में बांटा गया। ठीक, दस भागों में बांट दिया गया, यानी कि इसको कितना भाग में बांट दिया गया? ये दस भाग में बांट दिया। ठीक, तो अर्थात मेन स्केल डिवीजन का, मेन स्केल डिवीजन का लिस्ट काउंट कितना हो गया? लिस्ट काउंट, लिस्ट काउंट कितना हो गया एक खका का, यानी जीरो से एक भाग का, जीरो से एक भाग का, तो एक बटा दस, एक बटा दस, यानी कि point one inch, point one inch, zero point one inch. ठीक है, फिर क्या करता है, फिर मेन स्केल डिवीजन को तो हम दस भाग में बांट दिया गया, फिर दस भाग में जो एक भाग को बांटे हैं, फिर एक भाग को, फिर एक भाग को, एक भाग किसका, एक भाग यानी मेन स्केल डिवीजन के एक भाग को फिर चार भाग में बांट दिया गया। कितने भाग में? चार भाग में। यानी कि पहले एक इंच को तो एक इंच को दस भाग में बांटा गया है, अब इसको फिर मेन स्केल डिवीजन को चार भाग में बांट दिया गया। तो यानी एक बटे दस, यानी कि एक बटे दस, चार बटे एक लिख दिए, कुछ नहीं तो एक है तो पलट गया तो एक बटे चार, यानी कि एक बटे चालीस भाग। कितना हो गया? एक बटे चालीस भाग। यानी कि एक बटे चालीस भाग भागा दिए तो जीरो दशमलव zero two five inch, zero दशमलव जीरो टू फाइव इंच किसका हुआ? ये सब स्केल डिवीजन का भाग हुआ, ये सब स्केल डिवीजन का भाग हुआ, ठीक है। सब स्केल डिवीजन का यानी कि एक भाग का यहाँ से भाग कितना हुआ, एक भाग से जीरो से एक, तो जीरो दशमलव जीरो टू फाइव इंच, ठीक। कहने का तात्पर्य यह है कि स्पिंडल पर जो है पिच कटा हुआ है जीरो दशमलव जीरो टू फाइव इंच, बेरल और स्लिप के अंदर या और स्पिंडल के ऊपर, बेरल या स्लिप के अंदर और बेरल या स्लिप के अंदर या स्पिंडल के ऊपर कितना पिच कटा हुआ है, जीरो दशमलव जीरो टू फाइव इंच। यानी कहने का मतलब है कि थिम्बल जीरो से पच्चीस या पच्चीस से जीरो जाएगा तो वह कितना आगे बढ़ जाएगा स्पिंडल, जीरो दशमलव जीरो टू फाइव, क्योंकि उसका पिच ही कटा हुआ जीरो दशमलव जीरो टू फाइव इंच का, ठीक। यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना हुआ, जीरो दशमलव जीरो टू फाइव इंच, ठीक। यानी कि एक बार में घूमने के बाद जीरो दशमलव जीरो टू फाइव इंच, यानी कि सब स्केल डिवीजन का लिस्ट काउंट जीरो दशमलव जीरो टू फाइव। इसी तरह से least count, least count of micrometer, micrometer in British system, British system में क्या होता है, पिच बटा थिम्बल के कुल भाग, थिम्बल के, थिम्बल के कुल भाग, थिम्बल के, थिम्बल का कुल भाग, ठीक। तो कहने का तात्पर्य ये है कि पिच कितना है, पिच कितना कटा हुआ है इसमें, जीरो दशमलव जीरो टू फाइव, जीरो दशमलव जीरो टू फाइव इंच। कितने भाग थिम्बल का कितना ग्रेडेशन कटा हुआ है, थिम्बल पर ग्रेडेशन कितना कटा हुआ है, जीरो से पच्चीस तक, यानी पच्चीस ग्रेडेशन कटा हुआ, कितना पच्चीस खका कटा हुआ है, यानी पच्चीस खटा खका कटा हुआ, तो इसको पॉइंट उड़ा दो, तो एक, एक दो तीन, तीन अंक है तो तीन सुना दे दिए, तो पच्चीस का पच्चीस कट गया, तो एक बटा एक हज़ार, एक बटा एक हज़ार भगा दिया तो जीरो दशमलव जीरो जीरो वन इंच। अर्थात थिम्बल का जो है एक खका का भाग कितना हुआ, एक बार यहाँ से जीरो से एक तक जाएगा तो जीरो से एक खका गया तो जीरो से एक खका गया तो जीरो दशमलव जीरो जीरो वन इंच, इंच, ठीक। अब ध्यान से देखो, मेन स्केल डिवीजन का लिस्ट काउंट कितना हुआ, मेन स्केल डिवीजन का लिस्ट काउंट देखो, ज़ीरो दशमलव वन इंच, ठीक। सब स्केल डिवीज़न का लिस्ट काउंट कितना हुआ? सब स्केल डिवीज़न का लिस्ट काउंट देखो, एक हज़ार भाग ज़ीरो दशमलव ज़ीरो टू फाइव इंच, यानी कि पिच को हो, पिच भी मान सकता है, सब स्केल डिवीज़न का लिस्ट काउंट भी मान सकता है, या तो स्पिंडल स्पिंडल जो एक बार में घूमेगा थिम्बल, तो स्पिंडल ज़ीरो दशमलव ज़ीरो टू फाइव इंच आगे बढ़ेगा। यही थिम्बल स्केल डिवीज़न जो है का लिस्ट काउंट कितना हुआ? ज़ीरो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो वन इंच, यानी कि ज़ीरो ज़ीरो से ज़ीरो से एक तक गया तो ज़ीरो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो वन इंच होता है, ठीक, लिस्ट काउंट। समझ गया? धन्यवाद।